अपने पास हिंदुस्तान में बहुत अपॉर्चुनिटी, ऐसा कुछ है नहीं, पर हाँ ज्योग्राफिकल डाइवर्सिफिकेशन is must. पर ये अभी धीरे धीरे बढ़ेगा तूल। पर ये अच्छी खबर है I F S C के लिए, उसको तूल देने के लिए, और एच एन आईज के लिए, वेल्दी इंडिविजुअल्स के लिए। खैर आज के जादू तो चल नहीं रहा इनका, मैं ही पढ़ देता हूँ सारे स्टॉक्स की न्यूज़। अब कोई ऑर्डर नहीं है, लेकिन मैं ऐसे ही आगे एक एक करके पढ़ रहा हूँ जैसे खबरें मेरे सामने आ रही हैं। ptc industries, इसकी सैटरडे को बोर्ड मीट है। ये स्टॉक फटे ही चले जा रहा है। साल भर का या पांच साल का जैसा चार्ट चाहिए आप वैसा दिखाना।
बाय गॉड,
चौदह हजार पंद्रह हजार का स्टॉक हो चुका है ये, और ये बीच में कुछ स्प्लिट व्लिट कुछ एडजस्टमेंट हुआ था यार, पांच साल का है कुछ हुआ था, तगड़ा राइट्स था बहुत सस्ते में, और ये जो भी इसकी फंड रेजिंग पर, और वो भी इक्विटी इशुएंस के थ्रू फंड रेजिंग पे विचार विमर्श।
राइट्स था मेरे ख्याल में शायद।
गॉडफ्रे फिलिप्स, I T C, इन सबको इसलिए रडार पर रखिएगा। आवाज ने एक एक्सक्लूसिव दी थी कुछ समय पहले, लक्ष्मण ने। कल वो पीयूष गोयल साहब हमारे यूनियन कॉमर्स मिनिस्टर ने भी दोहरा दी कि सेंटर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट तंबाकू सेक्टर में, टोबैको सेक्टर में लिबरलाइज नहीं करेगा। इनफैक्ट नॉर्म्स की टाइटनिंग पर सरकार विचार विमर्श कर रही है। ये लक्ष्मण ने पहले हाईलाइट फ्लैग ऑफ कर रखा। नहीं नहीं I T ये तो कहां से स्टॉक रोका हुआ है,
<laughs> वो उसी में लगे हुए हैं गॉडफ्रे फिर।
भूल गए। ये स्टॉक की चाल ही ढूंढ रहे हैं अभी तक, झूठ गया जो नहीं हुआ नहीं हुआ। I T C, Godfrey Phillips वगैरह दिखा दीजिएगा तो ये कंपनीज रडार पे रहेंगी। ग्लेनमार्क लाइफ साइंसेज रडार पर रखिएगा आज। इसके जो प्रमोटर एंटिटी है ग्लेनमार्क फार्मा और ग्लेन सल्दाना, वो आज अपना बचा हुआ सेवन पॉइंट एट फाइव परसेंट हिस्सा बेचने जा रहे हैं। एग्जिट करेंगे ग्लेनमार्क लाइफ साइंसेज से। ग्लेनमार्क फार्मा मत दिखाइए, ग्लेनमार्क लाइफ साइंसेज दिखाइए। स्टॉक आप सीधा हॉटबोर्ड दिखा दीजिए, गलत स्टॉक आइडेंटिफाई है। सेवन पॉइंट एट फाइव परसेंट stake बिकने को आ रहा है ओ एफ एस रूट से। फ्लोर प्राइस है आठ सौ दस रुपए, कल की क्लोज से साढ़े सात परसेंट का डिस्काउंट, और ओ एफ एस है तो आज पहला दिन नॉन रिटेल के लिए, कल रिटेल की बारी। येस बैंक को लेकर खबरें डाई डाउन नहीं हो रही। कल ब्लूमबर्ग के हवाले से अपडेट्स आ रहे, अब इसमें आए दिन अटकलें लगने लगी हैं, बीच में कुछ और अटकलें, क्लैरिफिकेशन आता हुआ फिर कंपनी की तरफ से, अभी फिर कल शाम को अपडेट आए स्टेक से रिलेटेड कि ये भी इच्छुक वो भी इच्छुक, को डिटेल्स वगैरह स्क्रीन पर आ जाएंगी। लेकिन अब ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट कहती है पांच बिलियन डॉलर का जो स्टेक हो रहा है उसमें Mideast, Japan lenders, Abu Dhabi bank, first Abu Dhabi bank, ये सब इच्छुक हैं हिस्सेदारी खरीदने में, पर ये अटकलें चलती रहेंगी। कुछ लार्ज ट्रेड्स इंटरेस्टिंग थे। Protean eGov technologies, Baroda mutual fund ने कल सवा दो लाख शेयर्स खरीदे। डिलीवरी में कल लार्ज ट्रेड हुआ था, Canada pension plan investment board जो आवाज की एक्सक्लूसिव थी, वही सेलर थे। खरीदने वालों की झड़ी लगी हुई है। H S B C, Morgan Stanley, I C I C I Prudential, BofA Securities, Societe Generale, Gisalo Master, Blackstone, Copthall Mauritius वगैरह वगैरह वगैरह, इन सब ने वो चंक खरीदारी करी। कुछ रिजल्ट्स थे। आ, एक तो टाटा एलेक्सी आए दो, असल में ऐसे समझ में नहीं आया नंबर। टाटा एलेक्सी अच्छे लगे कि नहीं लगे? दो ढाई परसेंट आय बढ़ी, पर टाटा एलेक्सी को प्रीमियम मिलता है पीयर से बेहतर ग्रोथ के लिए, तो दो सवा दो परसेंट को देखना पड़ेगा बाजार कैसे रीड कर रहा है।
नंबर अच्छे लगे। हम्म
मार्जिन जरूर प्रेशर में थे, हाइक्स वाइक्स हुए होंगे, पर देखना होगा इसका स्ट्रीट रिएक्शन। मेरे जुले से नंबर्स हैं, सवा दो परसेंट आय में उछाल है। आ, और रिजल्ट्स में ये केसोराम इंडस्ट्रीज के नंबर्स आए, आय बारह परसेंट गिरी, इबीटा बत्तीस परसेंट गिरा, मार्जिन ढाई सौ बेसिस पॉइंट्स कॉन्ट्रैक्ट हुआ और घाटा बढ़ गया। जे टी एल इंडस्ट्रीज का परफॉर्मेंस ठीक दिख रहा है, आय फ्लैट है, दो परसेंट बढ़ी, पर वॉल्यूम्स ग्यारह परसेंट बढ़े, मार्जिन सत्तर बेसिस पॉइंट्स इंप्रूव हुए। बंसल वायर इंडस्ट्रीज कल लिस्टिंग हुई थी इसकी, लिस्टिंग के बाद दोनों ही स्टॉक्स का रिस्पॉन्स अच्छा था, पैंतीस पैंतीस परसेंट मेरे ख्याल से मजबूत बंद हुए थे दोनों लिस्टिंग जो थी, एमक्योर और बंसल की। बंसल में कोटक महिंद्रा म्यूचुअल फंड ने अलग अलग स्कीम्स में चौबीस लाख इकसठ हजार शेयर्स कल खुले बाजार से खरीदे। एक ट्रेड हुआ था F S N e commerce, अपन कह रहे थे आउट ऑफ सिलेबस आ गया था नायका में। कनाडा कनाडा पेंशन फंड वहां पे भी एग्जिट करा है, वहां पे उन्होंने एक करोड़ सैंतालीस लाख शेयर्स बेच दिए और आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड ने वो पूरा चंक नायका का खरीद लिया। कनाडा पेंशन हर जगह से एग्जिट हो रहा है, ये अभी तक भूले नहीं है क्या? उस टॉपिक पे नहीं जाते, ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक को कुछ भूल के आऊंगा स्टॉक्स तो आप भी देख लीजिएगा, ब्रेक के उस पार उस पर भी बातचीत कर लेंगे।
निकलेंगे।
पर ब्रेक लेने का समय है, उस पार आज का इवेंट्स कैलेंडर और कमोडिटी स्ट्रैटेजी।